लैंगिक जनन। बच्चों, आज हम इस विषय के बारे में सीखेंगे। क्या आपने कभी एक चूजे को एक अंडे में से बाहर निकलते देखा है? अंडे के अंदर चूजे की वृद्धि कैसे होती है? अब बच्चों, हम पौधों में निषेचन के बारे में तो जानते ही हैं। परागकण के पश्चात परागकण में उपस्थित नर युग्मक अंडाशय तक पहुंचकर बीजांड में उपस्थित मादा युग्मक से संलयित हो जाता है युग्मनज बनाने के लिए। इसके बाद युग्मनज सेल गुणन प्रक्रिया द्वारा बीज के अंदर भ्रूण विकसित करता है और अगर बीज को पर्याप्त मात्रा में धूप, जल और हवा मिलती है तो वो भ्रूण नवोद्भिद यानी सीडलिंग में विकसित हो जाता है। नर युग्मक तथा मादा युग्मक के संलयित से युग्मनज बनते हैं और इस तरह की जनन प्रक्रिया को हम लैंगिक जनन कहते हैं। आप ये भी जानते हैं कि लैंगिक जनन जंतुओं में भी होता है और उसकी प्रक्रिया भी समान होती है, अर्थात नर युग्मक तथा मादा युग्मक के संलयित से युग्मनज बनता है और ये युग्मनज भ्रूण में परिवर्तित हो जाता है। अब जो मादा युग्मक होती है उसे अंडाणु कहते हैं तथा नर युग्मक को शुक्राणु कहते हैं। अंडाणु और शुक्राणु का युग्मन निषेचन यानी फर्टिलाइजेशन कहलाता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि निषेचन पुष्प के मादा जनन के अंदर हो रहा है। जब निषेचन मादा के जनन अंगों के अंदर कहीं पर भी होता है तो उसे आंतरिक निषेचन कहते हैं। और बच्चों, ऐसा आंतरिक निषेचन जंतुओं में भी होता है। जंतुओं में आंतरिक निषेचन मादा के शरीर के अंदर जनन अंगों में होता है। पुरुष नर युग्मक उत्पन्न करता है तथा महिला मादा युग्मक उत्पन्न करती है। आंतरिक निषेचन की प्रक्रिया में नर युग्मक मादा जननांग में प्रवेश करता है, क्योंकि आंतरिक निषेचन मादा जननांग के अंदर होता है। इतना ही नहीं, निषेचन जंतुओं के शरीर के बाहर भी हो सकता है। तो इस प्रकार बच्चों, ऐसे निषेचन को हम बाह्य निषेचन कहते हैं। बाह्य निषेचन मुख्यतः जलीय प्राणियों में होता है। मादा पानी में सैकड़ों अंडे देती है और इन अंडों में मादा युग्मक होते हैं। नर भी पानी में शुक्राणु छोड़ देता है और जैसे ही शुक्राणु अंडकोशिका के संपर्क में आते हैं उसके फलस्वरूप निषेचन हो जाता है। बाह्य निषेचन मछली, स्टारफिश, केकड़े, कस्तूरी आदि जैसे जलीय प्राणियों में होता है।
इसके अतिरिक्त मुर्गी, मेंढक, छिपकली और तितली जैसे जंतु जो अंडे देते हैं उन्हें हम अंडप्रजक जंतु कहते हैं। और जो जंतु जैसे मनुष्य, गाय, भेड़, कुत्ते आदि जो सीधे ही शिशु को जन्म देते हैं उन्हें हम जरायुज जंतु कहते हैं। तो आप कह सकते हैं कि स्तनीय जंतु जरायुज जंतु होते हैं। आइए आज हमने जो सीखा है उसे दोहरा लेते हैं। आज हमने जंतुओं में लैंगिक जनन के विषय में जाना। नर युग्मक एवं मादा युग्मक के संलयन द्वारा जनन को लैंगिक जनन कहते हैं। मादा के शरीर के अंदर होने वाले निषेचन को हम आंतरिक निषेचन कहते हैं, जैसे कि मुर्गी, गाय, कुत्ते आदि जंतुओं में होता है। निषेचन जो मादा के शरीर के बाहर होता है उसे हम बाह्य निषेचन कहते हैं, जैसे कि मेंढक, मछली, स्टारफिश आदि। वो जंतु जो सीधे ही शिशु को जन्म देते हैं उन्हें हम जरायुज जंतु कहते हैं, जैसे कि बिल्ली, हिरन आदि। जो जंतु अंडे देते हैं अंडप्रजक जंतु कहलाते हैं, जैसे कि मुर्गी, मेंढक, छिपकली तथा तितली। बच्चों, आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे।